असलाम लेकुम, आज हम बनाएंगे स्पैसी, टेस्टी और आसानी से बनकर तयार होने वाला पनीर पराठा अगर आपको मेरी रेच्पीज पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक शेर करें मेरे चनल पर आप नए हो तो चनल को सब्सक्राइब करें चलिए पनीर पराठा बना लेते हैं पनीर पराठा बनाने के लिए मैनिया पर दो कप गिहों के आटे को लिया है आटे में हम सौधन सर नमक को दालेंगे आटे में थोड़ा थोड़ा पानी दाल कर हम सौफ्ट डो बना लेंगे थोड़ा सा तेल को हम आटे पर लगा कर अच्छे से माटे को मसल लेंगे इस तरह आटे को अच्छे से में गुंद लेने से जो पराटे की परत जो है फटेगी नहीं आटे को ढखकर हम सैट में रख लेंगे अब हम पराटे की फिलिंग को बना लेंगे मैंने यहाँ पर homemade 100 ग्राम पनीर को लिया हुआ है पनीर को हम greater से grate कर लेंगे पनीर को हाथ से स्क्रम्बल कर लेंगे तो पराटे बेलते वक्त पराटे फट सकते हैं अब हम एक बारीक चॉप की हुई प्यास को पनीर में शामिल कर लेंगे एक टीजपून धन्या पोडर, एक टीजपून आमचूर पोडर, एक टीजपून लाल मिर्च पोडर, स्वाधनुसा रमक, दो कटी भी हरी मिर्च, थोड़ा सहरा दन्या इन सब इंग्रीडेन्स को दाल कर अच्छे से हम पनीर में मिक्स कर लेंगे अब हम एक medium size के आटे के पेड़े को तोड़ लेंगे इस तरह से हम अंगोटे से कटोरी के shape में पेड़े को बना लेंगे अब इस तरह के से आटे को कटोरी के shape में बना लेने से filling बरने को हमें आसानी होगी अब हम उपर की तरफ आखे को इक raztaka करके अच्छे से पेड़े को pack कर लेंगे सूके आखे से पेड़े को dust करके हलके आसे इस तरह से press कर लेंगे इस तरह से अंब पेड़े को press कर लेंगे तो filling जो है equally फेल जाएगा बेलते वक्त और शेखते वक्त पराटा हमारा पठेगा नहीं पराटे को सेखने के लिए पराटे को मैंने हम πα्र एक पैन में दाली आए लो मीडेम फिल्स पे अलट पलट कर सेख लेंगे अपने पसंद से आप पराटे पर गी, तेल या बटर को लगाकर पराठे को अलट पलट कर low medium flame पे सेख लें पराठे को सेखने के लिए मैंने यहाँ पर गी और बटर को इस्तिमाल किया हुआ है आप यहाँ पर पराठे को square या triangle shape में भी बेल सकते हैं मैंने यहाँ पर पराठा बनाने के लिए homemade पनीर का इस्तिमाल किया हुआ है मेरे चनल पर पनीर बनाने की रिस्पी का वीडियो मोजोद है डिस्क्रिप्शन में लिंक को दिया हुआ है पराठे को आप दहीं वाले रहते के साथ किसी भी सबजी या चार के साथ गर्मा गर्म सरूख कर लें आई होप आज की मेरी पनीर पराठे की रिस्पी आपको जरूर पसंद आई होगी फिर मिलते हैं और एक रिस्पी के साथ तब तक के लिए टेक केर अल्ला हाफीज